नवस्कार मेरे प्यारे मित्रों मैं पंडित राजी गुरु सर्मा आप सभी का एक बार फिर शे हमारे सब्द ग्यान यूटूब चैनल में स्वागत हैं साथ योँ आज हमार करने वाले हैं कि तुला राशी के जातक और जाती काओ के लिए मार्च का महीना 2020 में कैसा रहने वाला है क्या सुब क्या सुब संकेत लेकर आ रहा है तो सबसे पहने मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हम जो किसी भी राशी का वीडियो बनाते हैं चाहिए हम साल का बना या महीने का बना या देनिक बना या सब्ताइक बनाए तो हम बिल्कुल जो जरूरी बाते हैं उन पर ही चर्चा करते हैं और कम समय में आपको बिल्कुर सथीग जनकारी देने का प्रियास करते हैं तो मित्रोब सबसे पहले बात करते हैं यादे तुछारासी के जातक जाती काओ के मार्च के महीने में बात करें तो मार्च का महीना 70% सुब रहने वाला है और बहुत सारी खुशिया प्रिजदार करने वाला है तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो तुला राशी के जातक जाती काये हैं उनके मार्च के महीने में साथ सुब कारिये बनेंगे यानि साथ सुब संकेत मिलेंगे और चार असुब संकेत मिलेंगे यानि चार कारी आपके बिगडेंगे तो इससे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं मित्रो यदि आप नहीं तक हमारे सब्ध ग्यानी यूटूब चैनल को सस्प्राइब नहीं किया है सबसे पहले आप हमारे सब्ध ग्यानी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब क्र लिजेे ताकि आपको हमारी आने वाली हर ग्यान वर्दा कोड़ियों वीडियों समय समय पर देखने के लिए मिलती रहे तो सातियों सबसे पहले बात करते हैं कि तुलाराशी के जातक जाती काओ के साथ मार्च के महीने में ऐसी कौन सी चार असुद घटनाए घटित होने वाली हैं इस पर चर्चा करते हैं सबसे पहला असमसंके तुलाराशी के जातक जाती काओ को मार्च के महिने में ये मिलेगा कि जितने भी तुलाराशी के जातक जाती काओं हैं उनको थोड़ा या ज्यादा स्वास्त से जुड़ी हुई परेशानिया परेशान करेंगी आपका स्वास्त अच्छानक खराब हो सकता है जैसे पेश्ट दर्द होना या गैस कवज के सिकात बनना या सरदर्द के पीड़ा बुखार ठकान जैसे ऐसी समश्याएं मार्च के महीने में तुलारासी वाले जातक-जाती काओं को परेशान करें दूसरा असुख संकेत तुलारासी के जातक-जाती काओं को मार्च के महीने में ये मिलेगा कि जो तुलारासी के परिवारिक संबंद है या पती-पत्नी के संबंद है या प्रेम संबंद है या रिष्टे-दारी या यारी से जुड़े संबंद है ये अच्छे नहीं रहने वाले, इन में किसी न किसी बात को लेकर कहा सुनी या मन मुटा होता रहेगा, चलता रहेगा नमबर तीन तुलाराशी के जातक जाती काओ को मार्च के मेने में ये असुप संकेत मिलेगा कि जो तुलाराशी के जातक जाती काओ के गुप्त सत्रू हैं जो आपसे चिड़ते हैं जो आपकी खुशी को बरदास नहीं कर पाती हैं, वो आपको नीचे दिखाने का प्रियास करेंगे, आपको अपमान करने का प्रियास करेंगे, यानि आपको गुप्त तरीके से भी नुक्सान पहुंचाने का प्रियास करेंगे, इसलिए आप सचेत रहें और साधान रहें नमबर चार असुब संकेत उलाराशी के जातर जाती काओ को मार्च के महिने में ये मिल सकता है किसी अगनी की वज़े से या किसी चोरी होने की वज़े से आपको नुक्सान का सामना करना पड़ेगा आपका कोई समान या तो अगनी की वज़े से जल सकता है या कोई समान आपका चोरी हो सकता है ये लुकसान आपको मार्च के महीने में उठाना पड़ सकता है तो ये तो मार्च के महीने के चार असुर संकेत जो मैंने बताए है अब मैं बात करता हूँ कि ऐसे कौन से साथ सुव संकेत तुलाराशी के जातक जाती काओ को मिनने वाले हैं अब उन पर हम चर्चा करते हैं या नया कोई विद्योधन्दा करना चाह रहे हैं तो यदि आप उनमें हाट डालते हैं या थोड़ा सा भी और प्रियास करते हैं तो आपको अपार सफलताएं प्राथोंगी और आपके भाग्ये का और आपके सफलताओं का सितारा समकता हुआ नजर आएगा यानि आपको लाव ही लाव मिलेगा तो वो बिलकुर सटीक और पिरमाणित होंगे यानि उनमें आपको सफलता मिलने से उनमें आपको काम्यारी मिलने से कोई नहीं लोग सकता नमबर तीसरा सुबसंकेत ये मिलेगा तुलारासी के जातक जातिकाओ को देखने के लिए मार्च के महिने में क्योंकि तुलारासी के जातक जातिकाओ के कुछ पूजा पार्ट से जुड़े कारिये रुके हुए आ रहे हैं और वो मन से ये चाह रहे हैं कि हम ये पूजा पाट, दयादान या हवन कथा कुछ भी करें धार्मिक कारिये में आपकी आस्ता और विश्वास बढ़ेगा जिसमें आप बढ़ चड़ कर भाग लेने वाले हैं नमबर चार तुलारासी के जातक जाती काओ को मार्च के मेने में ये सुबसंकेत मिलेगा यदि तुलाराशी के जातक जाती काये राजनीती से जुड़े हैं राजनीती में कोई भी कारिय करने के छुक हैं यदि आप उसमें बढ़ना चाहते हैं या उसमें प्रियास कर रहे हैं तो आपको राजनीती में सफन होने से कोई नहीं रोक सकता आपको राजनिती में विजय प्राथ होगी आपका राज्य पक्ष मजबूत होगा नमबर पांच सुल संकेत तुलारासी के जातर जातिकाव को मार्ज के महिने में ये मिलेगा यदे कोई उनका पुराना कार्य को रूपा हुआ रहा है जिसमें वो फसे हुए थे जिसमें वो उल्जे हुए थे तो वो मार्ज के महिने में संपुन हो जाएगा चाए वो कर्ज का हो या फिर किसी संपक्ति का हो या फिर कोई बिजनिस वेपार हो जिसको लेकर आप परेशान होते हुए आ रहे हैं कि ये कारी हमारा कब बनेगा, कब पूरा होगा, अब बेचिंता रहे हैं, क्योंकि आपका मास के महिने में ये कारी संपुर्ण होने जा रहा है नमबर छे, तुलारासी वाले जातक जातीकाओं को ये सुमसेंकेत मिलेगा, यदि तुलारासी के जातक और जातीकाओं नौकरी करते हुए आ रहे हैं, चाहिए नौकरी प्राइवेट हो या सरकारी हो, उनमें बहुत ज़्यादा पदोन्नती मिलने वाली हैं, और आपका अच अच्छी नौकरी अच्छी पोष्ट भी प्राप्थ हो सकती है, मन चाहिए नौकरी आपको मिल सकती है, नमबर साथ, तुलारासी के जातक जातीकाओं को ये सुमसेंकेत मिलेगा, यदि तुलारासी के जातक और जातीकाओं कमीशन, 60 वजार, प्रोपर्टी डिलिंग या ठ रहेकेदारी के कारियों से जुड़े हैं तो उनको मार्च के महीने में धन की बहुत ज़्यादा प्राप्ति होने वाली है और इन कारियों में आपको बहुत ज़्यादा लाम मिलेगा और समसे बड़ी बात तो यह है कि आपको सफलताओं के साथ साथ धनलाव होने के साथ साथ बहारवालों का अंजान वयक्तियों का सहयोग मिलेगा और बड़े-बड़े अधीकारियों से आपका संपर्ग बनेगा यानि आपको समाज में कही जिगे मान सम्मान भी मिलेगा और जो वयक्ति, गीत, संगीत, गायन, वादर, खेल, गूद, वयायाम या लेखन, प्रिकासन से भी जुड़े हैं तो भी इन कारियों में अपार सफलता है प्राप्त होंगी और सम्मान भी खुम मिलेगा तो मेरे प्यारे साथियों, जितने भी तुला राशी के जात क जाती कैं हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो मित्रों जो हमें आपको ये जानकारिया दी हैं या मार्च के महीने का आपको ये राशी फल बता है, बिलकुर सत्य और सटीक है, आप अजमा कर देख सकते हैं, हम जो भी बारे राशी का राशी फल बताते हैं, बहुती सोच, विचार कर और निचोड निकाल कर आपके सामने बेज करते हैं, तो साथ योदि आपको हमारी बता दोनाराशी के जातर जाती काओं के लिए मार्च के महिने में कुछ तारिके कष्ट बरी रहेंगी वो भी आप लिख लिजे या ध्यान से याद कर लिजे तो वो कौन-कौन से तारिक है यह भी आप सुन लिजे एक, नो, अठारे, तेहिस और अठाईस ये तारिके तुनाराशी के जातर जाती काओं के लिए मार्च के महिने में कष्ट बरी रहेंगी इसलिए आप संयम के साथ और मीठी वानी के साथ अपने समय को गुजारने का प्रियास करें क्योंकि मीठी वानी से दुस्मन भी अपना हो जाता है और पत्थर भी पिगनने लगते हैं सबसे बड़ा तरीका और सबसे बड़ी सकती हर इंसान के पास यही होती है तो दोस्तों यदि हो सके तो आप नियमित हनुमान चालिशा का पाठ करते रहें क्योंकि हनुमान चालि मिलेंगे नई ओड़ी वीडियो के साथ अब तक के लिए पंडित राजगुरु सर्मा का आप सभी को जैन जैर्भाव कि मुद्क कि में टुला लरे हो दो नई चैनल बने हैं सब्दमनि सब्धग्यान उन पर अच्छ marriage आती हैंची बजन आते हैं उस चैनल को चलाओ उस पर अच्छी घ्लां की बाते सीखो दिखाऊ में चलागे बताती है है यहां देखो गोड से इस तरीका से खोलना है चैनल यह आसाब दमनी तुमाना था बड़ी हा बड़ी हा बड़ी आदि से इस चैनल को देखना है आप सब को मैं तो विलिकारों वैद्विया विलिकारों